जी बिल्कुल सही जगह पर आए हैं आप। अगर आप Tuni textiles and mills limited company के शेयर होल्डर्स हैं और आप भी ये जानना चाहते हैं कि प्राइस इसका ठहर सा क्यों गया है, ऊपर क्यों नहीं जा रहा है, तो एकदम सही जगह पर आए हैं। इस वीडियो में इसके कारण के बारे में बताऊंगा कि किस कारण से प्राइस ठहर सा गया है और इसके अलावा चांस के बारे में बताऊंगा कि ऊपर जाने के चांसेस कब से हैं और एकदम टू दी पॉइंट बात करूँगा, कोई घुमा फिरा की बात नहीं होगी, सीधे काम की बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले उस कारण के बारे में जानिए, रीजन क्या है कि प्राइस ऊपर नहीं जा रहा है। पहला रीजन ये है कि यह एक पेनी स्टॉक है। अब आप कहेंगे क्या पेनी स्टॉक होना गुनाह है? तो नहीं, पेनी स्टॉक होना गुनाह नहीं है। आप लोग जो पेनी स्टॉक से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन कर लेते हैं ये गलत है। देखिए, पेनी स्टॉक का प्राइस बहुत धीरे धीरे बढ़ता है और जब बढ़ना शुरू होता है तो रॉकेट की रफ्तार से बढ़ता है और एकदम हाई रिटर्न दे देता है। इसीलिए अगर आपका पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट है तो आपको पेशेंस रखना होगा, बिना पेशेंस का काम नहीं चलेगा। और दूसरा कारण यह है कि अभी कंसोलिडेशन रेंज में है। कंसोलिडेशन रेंज क्या होता है यहाँ समझिए। जैसे आपको पता है कि इस स्टॉक ने हाई लगाया था पाँच रुपये इक्यानवे पैसा का, उसके बाद शेयर प्राइस डाउन जाने लगा और डाउन जाने के बाद एक फेज ऐसा आया जब यह कंसोलिडेशन रेंज में जाकर फिक्स हो गया। कंसोलिडेशन रेंज कहने का मतलब है कि दो प्राइस के बीच में जब किसी के स्टॉक का प्राइस मूव करने लगे कई दिनों से, तो उसी को, उसी को कंसोलिडेशन रेंज कहते हैं। तो आप देखेंगे यह पाँच रुपये इक्यानवे पैसा का हाई लगाया था, उसके बाद डाउन आया तो चार रुपये पचहत्तर पैसा से लेकर तीन रुपये पचहत्तर पैसा, इसी के बीच में इसका शेयर प्राइस कई दिनों से रह रहा है। तो जब तक इस रेंज से या तो ऊपर नहीं निकलेगा या नीचे नहीं जाएगा तब तक इसके प्राइस में कुछ खास मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा। और मेरा अनुमान है कि इस रेंज से जब मनी यानी कि कंसोलिडेशन से बाहर निकलेगा तो प्राइस ऊपर ही जाएगा। अब समझिए, अगर ऊपर जाएगा तो कहाँ तक जा सकता है, तो इसका जो रेजिस्टेंस लेवल रहेगा, पहला रेजिस्टेंस लेवल चार रुपये पचहत्तर पैसा, और अगर इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर चला जाता है तब इसका टारगेट रहेगा छः रुपये का। शॉर्ट टर्म के लिए टारगेट बता रहा हूँ, और उससे तो बहुत ऊपर जाएगा। और अगर सपोर्ट लेवल की बात करें, मान लीजिए अगर प्राइस नीचे आता है तीन रुपये पचहत्तर पैसा से और नीचे चला आता है तो कहाँ तक आ सकता है? पहला तो यही इसका सपोर्ट लेवल रहेगा, इसके नीचे आने के चांसेस बहुत कम है। और अगर मान लीजिए इसके नीचे आ भी जाता है तो दूसरा जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है एक रुपये अठहत्तर पैसा का है, इसके नीचे नहीं आएगा। अब आपको धीरज रखना होगा। तो ये मेन कारण थे जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि प्राइस ऊपर किस कारण से नहीं जा रहा है। अब ये चांस के बारे में बात करते हैं, चांस यानी कि उम्मीद, उम्मीद क्या है इसके ऊपर जाने के। तो देखिए, उम्मीद डिपेंड करता है इस कंपनी के बिजनेस मॉडल और फंडामेंटल। किसी भी कंपनी के शेयर प्राइस के ऊपर जाने के पीछे जो उम्मीद होता है उसके बिजनेस मॉडल और फंडामेंटल पर ही होता है। अगर बिजनेस मॉडल फ्यूचर में सस्टेन करने वाला है और फंडामेंटल ठीक है तो देर सवेर शेयर प्राइस ऊपर जाएगा ही जाएगा। अब समझिए, इस कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है, टेक्सटाइल का बिजनेस है यानी कि कपड़ा बनाती है, और उसमें भी देखेंगे तो कॉटन और कॉटन मिक्स के से संबंधित यह कपड़ा बनाती है। तो एक बात तो स्पष्ट है कि भारत में दो तीन सालों में के अंदर टेक्सटाइल सेक्टर बूम पर आने वाला है। सरकार भी टेक्सटाइल सेक्टर को काफ़ी राहत दे रही है। मुझे ऐसा लगता है कि टेक्सटाइल सेक्टर की यह कंपनी है और टेक्सटाइल सेक्टर जब भारत में ग्रो करने वाला है तो ये कंपनी भी ग्रो करेगी। अब समझिए, अब फंडामेंटल की बात करते हैं कि फंडामेंटली कितना स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि अगर बिजनेस मॉडल काफ़ी शानदार हो लेकिन फंडामेंटल बेकार हो तो कंपनी कभी आगे नहीं बढ़ेगी। तो समझिए, किसी भी कंपनी के फंडामेंटल को चार कैटेगरी में डिवाइड करके देखा जाता है। पहला जो कैटेगरी है ये मान लेते हैं, समझिए इसमें कर्जा के बारे में, कर्जा कितना है और रिजर्व कितना है। तो देखिए, इस कंपनी के ऊपर कर्जा है छः करोड़ रुपए का। छः करोड़ रुपए कुछ ज़्यादा कर्जा नहीं है क्योंकि कंपनी का वैल्यूएशन देखेंगे तो पचास पचपन करोड़ के आसपास है।
और अच्छी बात यह कि कर्जा धीरे धीरे कम हो रहा है, लेकिन चिंता की बात यह है कि कंपनी के पास रिजर्व कुछ नहीं है। रिजर्व देखिए निगेटिव में है, यानी कि कैश पैसा बिल्कुल नहीं है, जबकि कंपनी इतना बड़ा बिजनेस चला रही है तो इसके पास कैश पैसा का होना जरूरी होता है, लेकिन यहाँ पैसा नहीं है, तो ये एक निगेटिव पॉइंट है यहाँ। अब बी नंबर जो फंडामेंटल है इसके बारे में बात करते हैं। तो बी नंबर हम लोग देखते हैं कि क्वार्टरली रिजल्ट जो इसका पिछले बार का आया था, अभी तो क्वार्टर फोर का आया नहीं है, आने वाला है, इस माह के लास्ट तक आ सकते हैं, नहीं तो फिर मई में आ सकता है। क्वार्टर टू में इस कंपनी को रेवेन्यू हुआ था पच्चीस करोड़ चौंतीस लाख का, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया पचपन करोड़ इक्यावन लाख का, यानी कि सेल्स ज़बरदस्त हुआ है कंपनी का। और अगर प्रॉफिट की बात करें, क्वार्टर टू में ग्यारह लाख का प्रॉफिट हुआ था कंपनी को, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर तिरपन लाख का हो गया, यानी कि जिस हिसाब से रेवेन्यू बढ़ा है कंपनी का प्रॉफिट भी शानदार हुआ है, तो यह पॉजिटिव है। अब नंबर सी में देखिए, नंबर तीन में क्या होता है कि इसमें हम लोग बुक वैल्यू आर ओ ई और आर ओ सी देखते हैं। किसी भी कंपनी का बुक वैल्यू अगर एक रुपया से अधिक है, मतलब पेनी स्टॉक का, वैसे तो जो लार्ज कैप कंपनियाँ होती हैं उनका बुक वैल्यू थ्री डिजिट में होता है, लेकिन अगर पेनी स्टॉक है तो इसका बुक वैल्यू एक रुपया से अधिक होना चाहिए, जो कि नहीं है, एक रुपया से कम है, यह निगेटिव पॉइंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी कम से कम पाँच सात परसेंट से अधिक होना चाहिए पेनी स्टॉक का, यह एक परसेंट भी नहीं है। और R O C return on capital employed, यह सामान्यतः पंद्रह पंद्रह परसेंट से अधिक होना चाहिए, लेकिन यह भी देखेंगे तो सिर्फ साढ़े पाँच परसेंट के आसपास ही है। तो टोटली बात करें पॉइंट नंबर सी की, यह फंडामेंटल के हिसाब से बहुत निगेटिव है, यह ठीक नहीं है। अब नंबर चार में हम लोग होल्डिंग्स पैटर्न्स की बात करते हैं। तो देखिए इसमें देखेंगे प्रमोटर्स हैं इक्कीस पॉइंट सात तीन परसेंट प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है, भले कम है लेकिन है। और अच्छी बात यह है कि इसमें कोई भी शेयर प्रमोटर्स का गिरवी नहीं है, कोई प्लेजिंग नहीं है। और डी I I वाले भी थोड़े बहुत हैं, उसकी हिस्सेदारी देखेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री आठ परसेंट है। और पब्लिक के पास मैक्सिमम शेयर्स पड़े हुए हैं सेवेंटी सेवन पॉइंट आठ नाइन परसेंट। तो देखिए यह पॉजिटिव पॉइंट है क्योंकि इसमें प्रमोटर्स भी हैं, पब्लिक भी है, और पब्लिक तो होगा ही, डी I I वाले भी हैं, तो ये पॉजिटिव। तो चार फंडामेंटल मैंने बताया जिसमें से दो निगेटिव है और दो पॉजिटिव है। इसका मतलब ये हुआ कि फंडामेंटल ना बहुत बुरा है ना बहुत अच्छा है, मिला जुला है, जैसे कि पेनी स्टॉक का सामान्यतः ऐसा ही होता है, तो कोई ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। अब ओवरऑल करना क्या है तो समझिए, आपको क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक इंतजार करना है। अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट अच्छा आता है तो अगर आप नया एंट्री लेना चाहते हैं तो बेशक ले सकते हैं। देखिए कंपनी ठीक है, बिजनेस मॉडल ठीक है, अगर आप के पास पेशेंस है और लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो इसमें बने रहिए, आने वाले समय में कंपनी ऊपर जाएगी, ऐसा नहीं है कि ज़िंदगी भर पेनी स्टॉक ही बनकर रहेगी। लेकिन अगर आपके पास धैर्य नहीं है और आपको ऐसा लगता है कि आप इसको छोड़कर अगर दूसरे स्टॉक में जाते हैं तो इससे कम समय में अच्छा पैसा बना लेंगे, तो बेशक चले जाइए, इसमें बने रहने का और समय नुकसान करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। मन में कोई भी सवाल है, कन्फ्यूजन है तो आप मुझसे कमेंट में पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जहां मैं सबसे समय देकर उनकी समस्या को दूर करने का प्रयास करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।